Welcome to my channel. तो आज के tarot reading का टॉपिक है their true feelings towards you, उनकी किस तरीके की feelings है आपके लिए। तो ये जो है एक timeless कलेक्टिव reading है, कुछ चीज़ें आपकी सिचुएशन से रेजोनेट करेगी, कुछ चीज़ें नहीं भी रेजोनेट करेगी, आप उसे एज it is छोड़ सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हैं तो आप इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर ऑल पर प्रेस करें जिससे आपको सही समय पर नोटिफिकेशंस मिल पाए और आप कंटेंट को एंजॉय कर पाएँ। अगर आप चाहें तो मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके, एरीज एनर्जी है। ये पर्सन जो है अपने इमोशंस को दिखाते नहीं होंगे, लेकिन उनके मन में इमोशंस है। जिस तरीके से यहाँ पे एम्परर बैठा हुआ है कि जिम्मेदारी है, एक जो है काफ़ी ज़्यादा एक अनकंफर्टेबल सीट पे है, जैसे जिम्मेदारी आ जाती है इंसान के ऊपर और हर इंसान के ऊपर आती है, तो पहले वो रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में सोचता है बजाय अपनी feelings के बारे में। तो ये वहीं पे एनर्जी है। तो ये पर्सन ऐसे हैं। और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे थ्री ऑफ पेंटिकल्स है। तो ये जो है आपके कोलीग हो सकते हैं, आपके वर्किंग प्लेस पे हो सकते हैं, आपके बिजनेस साइट पे हो सकते हैं, या फिर आप अगर स्टडी कर रहे हो तो वहाँ पे हो सकते हैं, सीनियर हो सकते हैं, या आपके बॉस हो सकते हैं, या इवन, अ, जो है वो टीचर भी हो सकते हैं। हालांकि इस चीज़ को थोड़ा लोग गलत तरीके से देखते हैं, आपको पता होगा क्योंकि उनकी एज जो है वो इतनी नहीं है, लेकिन उनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो है वो ज़्यादा हैं। तो कुछ इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी है और वो आपसे बातचीत करना पसंद करते हैं या ग्रुप में ही बात करते होंगे, लेकिन आपको वो पसंद करते हैं। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे आपके लिए फाइव ऑफ सॉर्ड्स है। तो यहाँ पे ऐसी एनर्जी है कि वो जो है उन्हें ऐसा लगता है कि अगर उन्होंने अप्रोच किया तो सब कुछ खत्म हो सकता है, जैसे सोसाइटी होती है। अब है भी कुछ लोगों के लिए ठीक है ये चीज़ और कुछ लोगों के लिए नहीं ठीक है। तो वो जो है अगर सोसाइटी में इस तरीके से अप्रोच करते हैं कि एज गैप भी हो सकता है यहाँ पे, तो वो चीज़ जो है वो सोसाइटी को अच्छी नहीं लगेगी और जो है वो आप भी हर्ट होगे, वो भी हर्ट होगे, इसलिए जो है अपने इमोशंस को वो सामने नहीं लेकर आना पसंद करते हैं। तो कुछ इस तरीके की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है डेविल, वही चीज़ है, डर है यहाँ पे इस चीज़ का, कैप्रिकॉन की एनर्जी है कि सोसाइटी क्या कहेगी या लोग क्या कहेंगे या क्या इमेज रहेगी वगैरह वगैरह। तो इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए कि वो किस तरीके से फील करते हैं आपके लिए। नेक्स्ट आ रहा है मैजिशियन है, जेमिनी एनर्जी है। आप लोग इंटेलेक्चुअली बहुत ज़्यादा एक दूसरे को पसंद करते हो, तो जो सोचने समझने का तरीका है वो काफ़ी हद तक सिमिलर होगा। और नेक्स्ट आ रहा है हाई प्रीस्टेस है। आप दोनों ही स्पिरिचुअल पर्सन होंगे और आपको स्पिरिचुअल विजडम या स्पिरिचुअल बातें करना या जैसे आ, क्या कहूँ मैं, जैसे कोई भी एक्स वाई जेड रिलीजन है तो उसके जो है हिस्ट्री को पहचानना या ये चीज़ जो है उसकी डेप्थ में जाना, तो वो एनर्जी है। यहाँ पे हर चीज़ का मीनिंग है तो उस चीज़ को समझते हैं। वो ऐसा नहीं कि भाई पार्क में बैठे और उल्टी सीधी हरकतें करी और वो वाला जो है यहाँ पे love है, वो चीज़ नहीं है यहाँ पे। यहाँ पे मेच्योरिटी है, चाहे आप दोनों के बीच में एज गैप ही क्यों ना हो, लेकिन यहाँ पे मेच्योरिटी है। तो इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे नाइट ऑफ वॉन्ड्स है। तो ये जो है पर्सन जैसे ही आपके साथ आते हैं तो वो एक एम्परर से नाइट में चेंज हो जाता है। जो एक्साइटमेंट है, जो लाइफ की एक्साइटमेंट है या एडवेंचर है उसको फील करते हैं और उसमें खुशी ढूंढ पाते हैं। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे आपके लिए थ्री ऑफ वॉन्ड्स है। ये आपके साथ फ्यूचर देखते हैं या कहीं चले जाना चाहते हैं, ट्रैवल करना चाहते हैं बाहर विदेश में, या फिर जो है कोई ना कोई बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, कुछ इस तरीके की एनर्जी है, या कोई ऐसा मौका मिल जाए कि आप दोनों जो है घूमने जा पाओ, तो ऐसी एनर्जी है। तो इनकी इच्छा है कि वो आपके साथ घूमने जा पाए। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए द वर्ल्ड का कार्ड आया है। हो सकता है ट्रैवल करने के प्लान्स बन रहे हो, चाहे वो प्रोफेशनल बेसिस पे ही क्यों ना हो, लेकिन वो जो है खुशी महसूस करेंगे अगर वो आपके साथ ट्रैवल कर पाए, तो ऐसी एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे द स्ट्रेंथ. ये जो डर है उसको जो है करेज के साथ या ब्रेवरी के साथ ही जो है वो सामना करा जा सकता है, क्योंकि जब एज गैप आ जाता है या कोई भी सोशल जो सोसाइटी से थोड़ा सा चीज़ अलग होती है तो वो चीज़ जो है वो प्रॉब्लमेटिक हो जाती है। लोगों को यही चीज़ रहती है कि तुमने ऐसा क्यों किया, उनको बिल्कुल सब कुछ नॉर्मल चाहिए होता है अपने हिसाब से। तो ज़रूरी नहीं है कि हर रिश्ते में ये चीज़ हो, तो वो चीज़ है यहाँ पे। नेक्स्ट देख लेते हैं यहाँ पे क्या आ रहा है। नाइन ऑफ पेंटिकल्स आ रहा है। तो नाइन ऑफ पेंटिकल्स जो है वो एक इंडिपेंडेंट एनर्जी है। आप दोनों ही इंडिपेंडेंट हो, फाइनेंशियली भी और होना चाहते हो, अगर नहीं भी हो तो होना चाहते हो, तो इस तरीके की एनर्जी है और तब जो है आप लोग एक दूसरे के साथ आना पसंद करोगे। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए किंग ऑफ कप्स है। तो ये जो एम्परर है वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी, अपनी पोस्ट, सोसाइटी की वजह से अपनी जितनी भी feelings है उसको जो है वो छुपाते हैं और उनके मन में जो है वो किंग ऑफ कप्स वाली एनर्जी है कि एक जो आ, कह सकते हैं जो यंग एनर्जेटिक इंसान के मन में जो है वो feelings होती हैं ऑपोजिट जेंडर के लिए या जो भी जिस भी पार्टनर को आप पसंद करते हो, तो वो चीज़ एग्जिस्ट करती है, लेकिन बस वो रोक लेते हैं अपने आप को। लास्ट में आ रहा है डेथ का कार्ड आया है, यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है। अगर आप जो है वो इस चीज़ को महसूस करते हो कि मुझे ये चीज़ एक्सेप्ट करनी है और एज इट इज़ ही एक्सेप्ट करनी है, तो आप कर पाओगे, लेकिन उसके लिए हिम्मत की ज़रूरत है। तो कुछ इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी है। चलिए देखते हैं कुछ love मैसेजेस देख लेते हैं उनकी तरफ से आपके लिए। I want all of you forever, you and me every day. Next आ रहा है the one that got away, ये शायद एक गाना भी है या और जो है इसका मीनिंग भी है। नेक्स्ट आ रहा है you are my heart beat, तो आपको वो डीपली love करते हैं। नेक्स्ट आ रहा है when everything was in order she came and messed up everything. और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे आपके लिए यू आर इनक्रेडिबल। नेक्स्ट है आपके लिए were friends but I wish we were more. Next आ रहा है चूज love, तो love को चूज करना चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए You are enough, life is short, live it, love is rare, grab it, memory is sweet, cherish it. और नेक्स्ट आ रहा है रीयूनाइटेड। तो उनको ऐसा लगता है कि आपको वो बहुत समय से जानते हैं, जबकि ज़रूरी नहीं है कि आप इस लाइफ में उनको पहले से जानते हो। नेक्स्ट आ रहा है I crave your kisses. Next आ रहा है balance of life, mental health, emotional health, physical health, work, family, social life, fun, leisure. Next आ रहा है ऑनेस्टी इज एसेंशियल। और नेक्स्ट आ रहा है love is patience, take your time. और नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए कॉलिंग योर सोलमेट। तो इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी है। आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको ये रिलेशनशिप चलाना है या उसको सही से रखना है या नहीं रखना है, इस तरीके की एनर्जी है। चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स। यहाँ पे जो है love एग्जिस्ट करता है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे स्पिरिचुअल चार्म आया है और यहाँ पे जो है एक एंकर आया है, स्टेबिलिटी है, सिक्योरिटी है। तो उस चीज़ को जो है आप दोनों ही एक्सेप्ट करना चाहते हो। कुछ प्रॉब्लम है, एज गैप हो सकती है या कोई ना कोई सोशल सोसाइटी से रिलेटेड या सोशल इशू हो सकता है, उसकी वजह से जो है आप दोनों के बीच में हल्का सा जो है ऑब्स्टिकल है। अदरवाइज यहाँ पे कोई feelings की प्रॉब्लम नहीं है। चलिए देखते हैं कुछ love सॉन्ग देख लेते हैं। हम रहा, देख लेना कौन सा गाना है। और नेक्स्ट आ रहा है तू मेरी दोस्त है, युवराज मूवी का। और नेक्स्ट आ रहा है वे माही, केसरी मूवी का। तो इस तरीके के गाने जो आपको डेडिकेट करना चाहेंगे, इसी तरीके feelings जो है वो आपके लिए रखेंगे। तो ये थी आपकी reading, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.